प्यारे बच्चों, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ SA-1 और अर्धवार्षिक परीक्षा जैक और JCERT द्वारा लिया जाना है। चार दस दो हज़ार चौबीस को इलेवेंथ और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम SA-1 का होना है। इसके लिए ऑफिशियल क्वेश्चन और आंसर जैक और JCERT द्वारा जारी किया गया है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, विभिन्न विषय के क्वेश्चन को जारी कर दिया है, जो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से मैं बताता रहूँगा। इस वीडियो में हम लोग अर्थशास्त्र के चैप्टर बाय चैप्टर महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। एग्जाम में जो क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा वो ऑब्जेक्टिव रहेगा, मतलब जो सारे क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप से रहेंगे क्वेश्चन। तो चैप्टर बाय चैप्टर हम लोग इकोनॉमिक्स के प्रश्न को देखते हैं। ये व्यष्टि अर्थशास्त्र है, मतलब आपका Economics Group -A का क्वेश्चन है। इकोनॉमिक्स जो है वो आर्ट्स साइंस कॉमर्स में सेम पढ़ना है, एक ही चीज़ को पढ़ना है, इसलिए सभी बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो पहला चैप्टर है व्यष्टि अर्थशास्त्र का परिचय, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन JCERT द्वारा दिया गया है कि पहला, निम्न में कौन अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या है। तो अर्थव्यवस्था की जो केंद्रीय समस्या है वो साधनों का आवंटन है, साधनों का कुशलतम उपयोग है, आर्थिक विकास है और उपर्युक्त सभी है। तो आपका यहाँ आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। दूसरा क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र की धन संबंधी परिभाषा किसने दी? तो धन संबंधी जो परिभाषा है एडम स्मिथ ने दी थी राष्ट्रों की संपत्ति और साधनों की खोज नामक किताब में। 1776 में उन्होंने इस किताब को लिखा था। दूसरा क्वेश्चन है, सबसे पहले माइक्रो शब्द का प्रयोग किसने किया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में आया है। तो माइक्रो शब्द, माइक्रो और मैक्रो शब्द या व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र का जो विभाजन है वो कौन किया था? रैगनर फ्रिश ने किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन आर्थिक क्रिया का प्रकार है? तो आर्थिक क्रिया का उत्पादन, उपभोग, विनिमय तीनों है, इसीलिए आपका हो जाएगा उपर्युक्त सभी। आर्थिक समस्या को दर्शाने वाले वक्र को कहते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको हम लोग कहते हैं उत्पादन संभावना वक्र। उत्पादन संभावना वक्र का ढाल गिरता है, तो उत्पादन संभावना वक्र जो होता है वो इस तरह का होता है, जो बाएं से दाएं की ओर गिरता है, तो आपका ए हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन है वो ऑफिशियल है और इसका आंसर भी ऑफिशियल ही बताया गया है। अवसर लागत का वैकल्पिक नाम क्या है? तो इसको हम लोग आर्थिक लागत भी कहते हैं। अवसर लागत का वैकल्पिक नाम क्या हो जाएगा? आर्थिक लागत। फिर है आर्थिक समस्या मूल रूप से किस तथ्य की समस्या है? तो आर्थिक समस्या या चुनाव की समस्या रॉबिन्स के द्वारा दिया गया सिद्धांत है। इन्होंने किताब 1932 में लिखा था a significance of economic science, और इन्होंने अर्थशास्त्र को चयन का विज्ञान माना था। और आर्थिक समस्या मूल रूप से क्या है? तो चुनाव की है कि आपके पास आवश्यकता अनंत है और साधन जो होते हैं सीमित है, तो सीमित साधन से हम लोग असीमित आवश्यकता को कैसे चुनेंगे, उसी चुनाव संबंधी समस्या का हम लोग अर्थशास्त्र में अध्ययन करते हैं। इसी को आर्थिक समस्या मूल रूप से है एक समस्या कहा जाता है। फिर है निम्न में कौन उत्पादन के साधन है, तो भूमि, पूंजी, श्रम तीनों उत्पादन के साधन है, तो इनमें सभी हो जाएगा या उपर्युक्त सभी है। फिर है मिश्रित अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण निर्णय किसके द्वारा लिए जाते हैं, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था में है जो वो महत्वपूर्ण निर्णय जो होता है वो सरकार के द्वारा लिया जाता है। मिश्रित अर्थव्यवस्था होता है वैसी अर्थव्यवस्था जिसमें सार्वजनिक क्षेत्र भी काम करते हैं और पब्लिक क्षेत्र भी काम करते हैं, मतलब निजी क्षेत्र भी काम करते हैं और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों मिलकर काम करते हैं, वो मिश्रित अर्थव्यवस्था कहलाता है। भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है। अब अध्याय दो है आपका उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत। इसमें आपका क्वेश्चन है पहला, उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, तो उपभोक्ता व्यवहार व्यष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन का विषय है, तो पहला हो जाएगा। किसी वस्तु के अंदर छुपा हुआ गुण जो मानवीय आवश्यकता को संतुष्ट करता है उसे कहते हैं, तो उसको हम लोग उपयोगिता कहते हैं। जैसे अगर हम पानी पिएंगे तो पानी से मेरा प्यास बुझ जाएगा, तो हमको पानी से क्या मिलेगा, उपयोगिता मिलेगा। जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता होती है तो क्या होती है, शून्य हो जाती है। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आता है। निम्न में से किसे गोसेन का प्रथम नियम कहा जाता है, तो सम सीमांत सॉरी सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम को हम लोग गोसेन का प्रथम नियम कहते हैं, और सम सीमांत उपयोगिता नियम जो है वो गोसेन का दूसरा नियम है। सम सीमांत उपयोगिता नियम जो है वो गोसेन का दूसरा नियम है, और सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम जो है वो गोसेन का प्रथम नियम है। इसको ध्यान में रखना है। सीमांत उपयोगिता को ज्ञात किया जाता है, तो सीमांत उपयोगिता का फॉर्मूला होता है डेल्टा टी यू बटा डेल्टा क्यू। ये करेक्ट फॉर्मूला है, यहाँ पर डेल्टा छूटा हुआ है इसीलिए इसको थोड़ा सुधार लीजिएगा। डेल्टा टी यू बटा डेल्टा क्यू ये सीमांत उपयोगिता का फॉर्मूला है। उपयोगिता की मुख्य विशेषता कौन सी है, तो उपयोगिता की मुख्य विशेषता है उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक धारणा है, उपयोगिता का विचार सापेक्षिक है, उपयोगिता व्यक्तिपरक होती है, सभी है, इसीलिए आपका डी हो जाएगा उपर्युक्त सभी। उपयोगिता का क्रमवाचक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो क्रमवाचक सिद्धांत के प्रतिपादक हिक्स एवं एलेन है। और यही यदि यहाँ रहता गणनावाचक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, तो मार्शल हो जाता। ठीक है, क्रमवाचक का हिक्स और एलेन है। किसी एक वस्तु की सभी इकाइयों से प्राप्त होने वाली उपयोगिता की योग को क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं कुल उपयोगिता। तो कुल उपयोगिता का फॉर्मूला होता है सिग्मा एम यू. ये कुल उपयोगिता फॉर्मूला है, मतलब प्रत्येक इकाई से जो आपको उपयोगिता मिलेगा सबको जोड़ देंगे तो वो कुल उपयोगिता होगा।
जब कुल उपयोगिता घटने लगती है तो सीमांत उपयोगिता होती है, तो सीमांत उपयोगिता जो होती है वो ऋणात्मक हो जाती है। इस तरह का इसका ग्राफ रहता है। अधिमान वक्र होता है तो अधिमान वक्र को हम लोग इंडिफरेंस कर्व कहते हैं। ये आपका उदासीन वक्र है या इंडिफरेंस कर्व या अधिमान वक्र या तटस्थता वक्र भी बोल सकते हैं। ये है आपका मूल बिंदु, तो मूल बिंदु की ओर क्या होता है, उठा हुआ होता है, मतलब मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है। अधिमान वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है क्योंकि सीमांत प्रतिस्थापन की दर घटती हुई होती है। सीमांत प्रतिस्थापन की दर घटती हुई होती है, मतलब यहाँ से देखिए इस तरह अगर हम लोग इसको लाइन को खींचते हैं, यहाँ से सट्टा रहेगा, फिर से बनाते हैं, ये इस तरह रहेगा, ठीक है। तो देखिए शुरू में ये लंबा है और उसके बाद यहाँ फिर कम हो गया, इसी को कहते हैं सीमांत प्रतिस्थापन की घटती दर। मतलब पहले की तुलना में ये लाइन क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, मतलब जो प्रतिस्थापन की दर होगी वो अगला स्टेप में क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जैसे हम लोग यहाँ पर ए बिंदु से यदि बी बिंदु पर आते हैं तो प्रतिस्थापन दर क्या हो जाएगी, घट घटेगी। कैसे घट रही है, तो यहाँ से देखते हैं ये दूरी और ये दूरी पहले की तुलना में ये दूरी क्या हो जाता है, कम हो जाता है, इसलिए आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, सीमांत प्रतिस्थापन की दर घटती हुई होती है। क्वेश्चन क्या है, अधिमान वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होती है क्यों, तो उसका कारण है सीमांत प्रतिस्थापन की दर घटती हुई होती है। फिर है अधिमान वक्र एक सीधी रेखा हो गई यदि सीमांत प्रतिस्थापन की दर स्थिर होगी तो ये सीधा रेखा होगा उदासीन वक्र। बजट रेखा की ढाल कैसी होती है, तो ये है आपका बजट रेखा, इसको मूल्य रेखा भी कहते हैं या प्राइस लाइन भी कहते हैं। ये क्या होता ऊपर से नीचे की ओर गिरती है, अर्थात यह ऋणात्मक होती है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, माइनस पी एक्स बट्टा पी वाई होता है। पी एक्स बट्टा पी वाई बजट के ढाल का फॉर्मूला होता है। तो इसमें क्या लगा हुआ था, माइनस लगा हुआ, मतलब ऋणात्मक होता है। अच्छा, अगला क्वेश्चन वही था कि बजट रेखा की ढाल होती है, तो अभी जस्ट बताएं माइनस पी एक्स बट्टा पी वाई। बजट रेखा का समीकरण होता है, तो बजट रेखा का जो समीकरण होता है वो इस तरह होता है, एम बराबर P one X one plus P two X two. इसमें एम जो है वो कुल मात्रा, मुद्रा की मात्रा को बताएगा, पी वन एक्स वस्तु का मूल्य को बताएगा, एक्स वन जो है वो एक्स वस्तु को बताएगा, पी टू एक्स टू वस्तु का मूल्य है और एक्स टू वस्तु है। मतलब दो तरह का वस्तु है, पी वन पहला वस्तु है और पी टू जो है वो दूसरा वस्तु का मूल्य है।
बजट रेखा अपनी बाईं ओर विवर्तित होगी जब, तो उपभोक्ता की आय में कमी हो जाएगी। बाईं ओर जाने का मतलब है उसमें कमी होना और दाईं ओर जाने का मतलब होगा वक्र का वृद्धि होना। तो बाईं ओर जा रहा है मतलब आय में कमी हो जाएगी, तो उसका बजट रेखा क्या हो जाएगा, घट जाएगा। अधिमान वक्र के अनुसार उपभोक्ता संतुलन उस बिंदु पर होगा जहां पर तो एम आर एस एक्स वाई बराबर पी एक्स बट्टा पी वाई होना चाहिए और अधिमान वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होना चाहिए। तो आपका आंसर हो जाएगा ए तथा बी दोनों, मतलब कुछ इस तरह का ये कंडीशन होगा। मतलब यहाँ पर जहाँ पर मूल रेखा को उदासीन वक्र स्पर्श करेगा वहीं पर ये दोनों कंडीशन आपका पूरा होगा। तो यहाँ पर उपभोक्ता संतुलन में होता है। एक उपभोक्ता पास दो वस्तु आम तथा केला के दो संयोग, ए पाँच आम दो केला तथा बी पाँच आम तीन केला, उपभोक्ता दोनों संयोगों के बीच तटस्थ होगा। यह कथन गलत है। गलत इसलिए है कि दोनों में उसको बराबर उपयोगिता मिल रहा है, इसलिए वह तटस्थ नहीं हो सकता। दोनों में तो बराबर नहीं है, इसमें पाँच तो ठीक है लेकिन इसमें दो है और इसमें तीन है केला, इसीलिए यह गलत है। मांग को प्रभावित करने वाले तत्व निम्नलिखित में कौन से हैं? तो सभी है, मतलब कीमत भी है, आय में परिवर्तन भी है, उपभोक्ता की रुचि भी है, उपयुक्त सभी। तो आपका उपयुक्त सभी हो जाएगा। यदि किसी वस्तु की मांग वक्र डी बराबर टेन माइनस फाइव पी हो तो वस्तु की कीमत एक रुपया प्रति इकाई होने पर वस्तु की मांग क्या होगी? तो यहाँ पर पी का मान कितना मान लें तो कीमत एक रुपया मतलब एक होने तो पाँच इकाई पाँच हो जाएगा, तो दस में पाँच को घटा देंगे तो आपका कितना हो जाएगा पाँच। कॉफ़ी के मूल्य में वृद्धि होने से चाय की मांग क्या होगी? तो कॉफ़ी और जो चाय है वो प्रतिस्थापक वस्तु है, तो कॉफ़ी का मूल्य अगर बढ़ेगा तो आदमी कॉफ़ी छोड़ के चाय की मांग को बढ़ा देगा, तो बढ़ती है। ऐसी वस्तु जिनका एक दूसरे के स्थान पर उपभोग किया जाता है कहलाती है, तो उसको हम लोग स्थानापन्न वस्तु कहते हैं। स्थानापन्न वस्तु के उदाहरण क्या है? तो चाय तथा कॉफ़ी। पूरक वस्तु के उदाहरण क्या है? तो चाय और चीनी तो प्रतिस्थापक वस्तु है, जूते और जुराब है, और कलम एवं स्याही है, उपयुक्त सभी है। तो यहाँ पर चाय तथा चीनी है, जूते और जुराब, मतलब एक दूसरे के बिना काम नहीं चलेगा, मतलब दोनों क्या है, तीनों में जो ऑप्शन है वो सही है आपका उपयुक्त। अगला क्वेश्चन है, मांग में संकुचन होगा जब, तो कीमत बढ़ती है और मांग घटती है, तो मांग में संकुचन होगा। मांग की कीमत लोच का अर्थ है तो कीमत में परिवर्तन के कारण मांग में परिवर्तन। मांग की लोच कितने प्रकार की होती है? तो मांग की लोच जो है वो तीन प्रकार की होती है। यहाँ तो गलत दिया हुआ है। मांग की लोच कितने प्रकार की होती है? तो मांग की लोच जो होती है ना बच्चों, वो पांच प्रकार की होती है। तो ये आंसर तो ऑफिशियल है, तीन लिखा हुआ है, तो इसमें करना ऐसे इसका सही आंसर सी होना चाहिए, पांच प्रकार की। यदि मांग वक्र कीमत अक्ष वाई अक्ष के समानांतर तो मांग की लोच होगी शून्य होगी।
यदि किसी वस्तु की कीमत पाँच प्रतिशत वृद्धि होने से वस्तु की मांगी गई मात्रा में बारह प्रतिशत की कमी होती है तो मांग की लोच का मान क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा 2.4। कैसे? तो कीमत में प्रतिशत परिवर्तन, कीमत जो रहेगा वो नीचे रहेगा और मात्रा में जो प्रतिशत परिवर्तन होगा बारह वो ऊपर रहेगा। पाँच को बारह में भागा दे दीजिएगा, जो आएगा वही मांग की लोच हो जाएगा। तो कितना है? 2.4 हो जाएगा। एक वस्तु का मांग वक्र डी बराबर वन बट्टा पी है तो मांग वक्र के प्रत्येक बिंदु पर मांग की लोच होगी तो इकाई के बराबर होगी। आवश्यक वस्तु की मांग की लोच क्या होती है? तो शून्य होती है, मतलब दाम उसका कितना भी बढ़ जाए आदमी को अगर उसका ज़रूरत है तो उसको लेना ही पड़ेगा, इसलिए इसमें मांग की लोच मतलब लोच मतलब होता है परिवर्तन, तो परिवर्तन शून्य ही होगा। रेखा चित्र में मांग की लोच है तो इस रेखा चित्र में मांग की लोच क्या है? तो अधिक लोचदार है, इकाई लोचदार है। तो यहाँ आपका सही आंसर है जो इकाई लोचदार है, क्योंकि इकाई लोचदार इसलिए कि अगर हम इसको देखिए, इसको अगर हम गैपिंग इस तरह बनाते हैं तो ये आपका जो है वो बराबर मात्रा में, जितना इसमें परिवर्तन होगा इतना ही इसमें भी परिवर्तन, मतलब जितना मूल्य में परिवर्तन होगा उतना ही मांग मात्रा में परिवर्तन होगा, इसलिए इसको बोलेंगे मांग की लोच जो है वो इकाई के बराबर है। अध्याय तीन से है उत्पादन तथा लागत। तो आगत को निर्गत में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को कहा जाता है उत्पादन। फर्म के द्वारा उत्पादित वस्तुओं को बाजार में बेचने से प्राप्त राशि क्या कहलाती है? तो आगम। आगत तथा निर्गत के बीच तकनीकी संबंध को कहा जाता है उत्पादन फलन। उत्पादन फलन Q बराबर फंक्शन ऑफ L के में Q क्या प्रदर्शित करता है? तो उत्पादित वस्तु की अधिकतम मात्रा को, और L का और K क्या है? साधन को बताता है। उत्पादन के दो कारकों के विभिन्न संयोगों में किसी वस्तु के उत्पादन की समान मात्रा को प्रदर्शित करने वाला वक्र क्या कहलाता है? तो इसको हम लोग कहते हैं सम उत्पाद वक्र, आइसोकॉन्ट कर्व। दो सम उत्पाद रेखाओं के बीच की दूरी क्या व्यक्त करती है? तो उत्पादन स्तर में अंतर को व्यक्त करती है। जिस समयावधि में उत्पादन के सभी साधन परिवर्तनशील होते उसे कहा जाता है दीर्घकाल। दीर्घकाल में हम सभी साधन को बदल सकते हैं। उत्पादन के आगतों का स्थिर आगत तथा परवर्ती आगत में विभाजन किस काल में संबंधित है? तो ये हम लोग अल्पकाल में ही कर सकते। क्या है, दीर्घकाल में इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि दीर्घकाल में तो सभी साधन बदल जाते हैं, जबकि हम लोग स्थिर और परवर्ती में विभाजन जो है वो अल्पकाल में कर सकते हैं। ह्रासमान सीमांत उत्पादन का संबंध से है, किससे है? तो अल्पकाल से है।
एक परवर्ती साधन का सीमांत उत्पादन वक्र यू, उल्टा यू आकार का क्यों होता है? तो इसके पीछे कारण है परवर्ती अनुपात के नियम के कारण। औसत उत्पाद सीमांत उत्पाद के बराबर कब होता है? तो जब औसत उत्पाद अधिकतम होता है। उत्पादन के जिस स्तर पर परवर्ती साधन का सीमांत उत्पादन शून्य होता है उस स्तर पर कुल उत्पादन होता है तो वो अधिकतम होता है। किसी परवर्ती साधन एल का औसत उत्पादन ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो इसका फॉर्मूला है क्यू बट्टा एल। परवर्ती साधन की मात्रा के सापेक्ष कुल उत्पादन में परिवर्तन की दर को कहा जाता है तो सीमांत उत्पादन। पैमाने के प्रतिफल का संबंध दीर्घकाल से होता है। जब उत्पादन के सभी आगतों में अनुपातिक वृद्धि करने से उत्पादन में अनुपातिक वृद्धि से कम अनुपात में वृद्धि होती तो इसे पैमाने का ह्रासमान प्रतिफल कहा जाता है। किसी वस्तु के उत्पादन के लिए उत्पादन के आगतों पर किए गए खर्च को क्या कहा जाता है? तो उसको हम लोग लागत कहते हैं। निम्नलिखित में किस वक्र का आकार अति परवलय होता है? तो ये होता है आपका औसत स्थिर लागत। औसत लागत सीमांत लागत से अधिक कब होता है? तो जब औसत लागत घट रही होती है। अल्पकालीन औसत लागत वक्र का आकार यू आकार का होता है क्योंकि अल्पकालीन औसत लागत अल्पकालीन स्थिर लागत तथा औसत परवर्ती लागत का योग होती है और परिवर्तनशील अनुपात नियम के कारण, ये दोनों नियम के कारण यू आकार का होता है। चैप्टर फोर, किस बाजार में ए आर वक्र एक्स अक्ष के समानांतर होता है? तो ये होता है पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में। किस बाजार में ए आर बराबर एम आर होता है? तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में। फर्म का लाभ निम्नलिखित में किस शर्त को पूरा करने पर अधिकतम होता है? तो पहला शर्त है एम आर बराबर एम सी होना चाहिए और दूसरा शर्त है कि एम सी वक्र एम आर रेखा को नीचे से ऊपर जाते हुए काटे, तो आपका सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। फर्म के संतुलन की प्रथम शर्त है एम आर बराबर एम सी या एम सी बराबर एम आर, जैसे लिखिए। सम विच्छेद बिंदु तब उत्पन्न होती है जब टी आर बराबर टी सी होता है। पूर्ति निम्नलिखित में किससे जुड़ी होती है? तो ये कीमत से जुड़ी होती है। वस्तु की पूर्ति के निर्धारक घटक कौन से? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया है। वस्तु की कीमत, संबंधित वस्तु की कीमत, उत्पादक साधनों की कीमत सभी है, इसलिए डी हो जाएगा उपर्युक्त सभी। पूर्ति के नियम को निम्नलिखित में कौन सा फलन प्रदर्शित करता है? तो ये हो जाएगा इसका फॉर्मूला एस बराबर फंक्शन ऑफ पी। इसका मतलब है पूर्ति निर्भर करता है मूल्य पर। अन्य बातें समान रहे तो वस्तु की कीमत तथा पूर्ति की मात्रा में धनात्मक संबंध क्या व्यक्त करता है? तो पूर्ति का नियम को। पूर्ति अपने लिए स्वयं मांग उत्पन्न करती है, किसका कथन है? तो ये प्रोफेसर जे बी से का कथन है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया है।
जब कीमत में थोड़ा सा परिवर्तन होने पर पूर्ति में ज़्यादा वृद्धि हो जाए तो पूर्ति का स्वरूप निम्नलिखित में कौन सा होगा? तो लोचदार हो जाएगा। जब किसी वस्तु की पूर्ति में आनुपातिक परिवर्तन उसकी कीमत में होने वाले आनुपातिक परिवर्तन से अधिक होता है तो पूर्ति की लोच हो जाएगा इकाई से अधिक। यदि किसी वस्तु कीमत में 40 प्रतिशत की वृद्धि हो परंतु पूर्ति केवल 15 प्रतिशत की वृद्धि हो तो ऐसी वस्तु की पूर्ति हो जाएगी बेलोचदार। निम्नांकित चित्र प्रदर्शित करता है तो ये किसको करता है? तो ये पूर्णतः लोचदार पूर्ति को प्रदर्शित करता है। पूर्ति इसलिए क्योंकि यहाँ एस लगा हुआ है, एस मतलब सप्लाई होता है। निम्नांकित चित्र प्रदर्शित करता है तो ये पूर्णतया बेलोचदार पूर्ति को प्रदर्शित करता है। मतलब मूल्य में कुछ भी परिवर्तन हो पूर्ति जस का तस स्थिर रहेगा, मतलब ये खड़ा है एक जगह, मतलब स्थिर है, इसीलिए ये बेलोचदार पूर्ति को बताएगा। किस प्रकार के बाजार में एक फर्म कीमत स्वीकार होती है? तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में। यदि एक फर्म का मांग वक्र सरल रेखा है तो ये हो जाएगा फर्म प्रचलित कीमत पर कितनी भी मात्रा बेच सकती है। जिस बाजार में स्वतंत्र प्रवेश तथा बहिर्गमन हो उसका नाम क्या है? उसको हम लोग कहते हैं पूर्ण प्रतियोगिता का बाजार। पूर्ण प्रतियोगिता में क्या स्थिर रहता है? तो ए आर तथा एम आर दोनों स्थिर रहता है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की निम्नलिखित में कौन सी विशेषता है? तो सभी विशेषताएं, उपयुक्त सभी। और लास्ट चैप्टर है आपका बच्चों पांचवा, किसी वस्तु का मूल्य निर्धारित होता है तो मांग और पूर्ति द्वारा। बाजार मूल्य पाया जाता है अल्पकालीन बाजार में। निम्नलिखित में किसने कहा था कि किसी वस्तु की कीमत मांग और पूर्ति की शक्तियों द्वारा निर्धारित होती है? तो मार्शल ने। संतुलन कीमत के निर्धारक घटक निम्नलिखित में कौन है? तो वस्तु की मांग और वस्तु की पूर्ति दोनों है, इसलिए सी हो जाएगा। कीमत उस बिंदु पर निर्धारित होती है जहां वस्तु की मांग और पूर्ति बराबर हो। निम्नलिखित में किसने कीमत निर्धारण प्रक्रिया में समय तत्व का विचार प्रस्तुत किया? मार्शल ने। संतुलन की स्थिति में होता है तो सभी चीज होगा, ए बी और सी तीनों हो जाएगा। यदि पूर्ण प्रतियोगी बाजार में यदि फर्म बाजार, फर्म बाजार में निर्बाध प्रवेश तथा बहिर्गमन कर सकती है तो संतुलन कीमत सदैव होती है तो फर्मों के न्यूनतम औसत लागत के बराबर होगी। यदि किसी कीमत पर बाजार पूर्ति बाजार मांग से अधिक हो तो उस कीमत पर बाजार में क्या होगा? तो अधिपूर्ति होगी, मतलब पूर्ति अधिक होगा। पूर्ति वक्र अपरिवर्तित रहने पर जब मांग वक्र दाएं ओर शिफ्ट होती है तो फर्मों की संख्या स्थिर रहने पर संतुलन मात्रा में वृद्धि होती तो संतुलन कीमत में होगी तो वृद्धि हो जाएगी। ये है आपका छठा चैप्टर, लास्ट चैप्टर बच्चों, प्रतिस्पर्धा रहित बाजार। ये लास्ट चैप्टर है व्यष्टि अर्थशास्त्र का। तो अपूर्ण प्रतियोगिता में क्या होता है? तो सीमांत आगम वक्र औसत आगम वक्र से अधिक तेजी से गिरता है। एकाधिकारी मूल्य विभेद की महत्वपूर्ण शर्त क्या है? तो उपर्युक्त सभी शर्त है। अपूर्ण प्रतियोगिता में कीमत कम होने पर बिक्री पर कैसा प्रभाव पड़ता है? तो बिक्री अधिक हो जाता है।
प्रतिस्पर्धा रहित बाजार में मांग वक्र होता है तो औसत आगम वक्र होता है आपका बाजार में मांग वक्र। किस बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है? तो एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार में। एकाधिकार और एकाधिकारी में थोड़ा सा अंतर यह है कि यहाँ एकाधिकारी हो जाएगा। इसको कहते हैं मोनोपोली इंग्लिश में, इसको कहते हैं मोनोपोलिस्टिक। तो वस्तु विभेद जो है वो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में होता है, एकाधिकृत बोल सकते हैं, एकाधिकारी बोल सकते हैं। तो आपका डी हो जाएगा एकाधिकारी प्रतियोगिता। एकाधिकार की विशेषता क्या है? तो एक विक्रेता तथा अधिक क्रेता होते हैं। निम्नलिखित में कौन एक विक्रेता तथा अधिक क्रेता, निम्नलिखित में कौन सी विशेषता एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार से संबंधित है? तो वस्तु विभेद। एकाधिकार की निम्न में कौन सी विशेषता नहीं है? तो विक्रय लागत है। निकट प्रतिस्थापन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। निकट प्रतिस्थापन वस्तु किस बाजार में पाई जाती है? तो एकाधिकारी प्रतियोगिता में। जिस बाजार संरचना में केवल एक विक्रेता होते कहा जाता है एकाधिकार। दीर्घकाल में एकाधिकारी का लाभ रहता है धनात्मक। जिस वस्तु बाजार में एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा निम्न में से किस कारण से उत्पन्न होती है? तो सजातीय वस्तु के कारण। एकाधिकार फर्म के लिए बाजार मांग, मांग वक्र क्या कहलाता है? तो औसत आगम वक्र। किस प्रकार की बाजार संरचना में कीमत कठोरता की विशेषता पाई जाती है? तो अल्पाधिकार में। किस बाजार संरचना में एक फर्म के लिए औसत आगम वक्र की ढाल ऋणात्मक होती है? तो एकाधिकार में। तो बच्चों ये थे JCERT द्वारा ऑफिशियल व्यष्टि अर्थशास्त्र का जारी किया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो आपके लिए SA-1 और अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अर्थात समष्टि अर्थशास्त्र के प्रश्नों के साथ बहुत जल्द। तब तक ले आज्ञा दीजिए, बाय बाय।